भक्ति और मुक्ति ये दोनों अलग अलग प्रसंग है थोड़ा सा दान करोगे थोड़ा सा पुर्ण करोगे थोड़ा सा सत्कर्म करोगे थोड़ा सा आप किसी के लिए समर्पन का भाव रखोगे तो मुक्ति तो मिल जाएं जाना मुक्ति का कोई विशेश चेंशन या मुक्ति का कोई विशेश चिंता करने की जरूद नहीं है और श्यूमाहा पुरान की कथा करती है कि मुक्ति तब हो जब उसके साथ में भक्ति का समावेश हो और भक्ति का समावेश कब होगा जब हम कहीं सत्यसन करेंगे बजन करेंगे कीर्टन करेंगे जिसे मेरे रामजी महाराजा ने शबरी अंबा को जो बताया है कि प्रतम भक्ति संतन कर संगा दूसरी रतीमम पकथा है प्रसंग का शबरी अम्बा को मेरे राम जी करते हैं कि प्रतम बगती है संतों का संकन संतों के सानित में सत्यसंग करना और जब हम सत्यसंग में लीन होते चले जाते हैं हम भगवान की अविरल भक्ती में लीन होते चले जाते हैं हम सत्यसंग की और आगे बढ़ते चले जाते हैं तो परमा वह पूरान को कथा कुआ आकक सुन ने के लिए हुए पूरान को उस अजिए हो एक कान से सुनी, दूसरे कान से निकाल दी, बची कुछी थी, कपड़े में से जैटकार दी, घर पहुचे तो लोगों ने पूछा, कथा में गई थी, हाँ, क्या लेकर आई, अरे वो जो लेना था, वो तो वहीं छुड़ दे, जो भक्ती प्लाप्त करना थी, वो तो चुड़े, नावरात्रे का ब्रत कौन-कौन करता है, हाथ उठाव जला, सब करते हो, रख लेँ, नावरात्रे में जोद कौन-कौन जलाता है, ठीक है, जो जोद जलाते हैं, उन्नो दिन तक अगर देवी की जोद जलाकर रखना है, तो उसके उपर हंडी रखना पड़ती की ने रखना पड़ती? अरै बोलो तो जोद करें, रखते हैं हंडी को? क्योंकि अगर जोद के ऊपर काच की हंडी या उसकी सेफ्टी के लिए, उसकी रख्षा के लिए, हम विबस्ता नहीं तरेंगे, तो हवा आएगी और जोद को जोत जलाना है तो उस पर हंदी रखना जरूरी है बहुत जरूरी है अगर हंदी नहीं रखाएगी तो हवा का जोत आएगा और वो जोत को ठंडा कर देगा गुजा देगा समाप्त कर देगा उसी तरह जैसे अखंड जोत जलाते समय नो दिन की जोत जलाते समय हंदी रखना जरूरी है जिससे जोत जलती रहे उसी तरह जब तक यह मनुष्य का देह है और इसके भीतर जब तक जोत जल रही है स्वास की तब तक परमात्मा की कथा और शिव के मंदिर की हंडी रखना जरूरी है जिससे यह जोत अखंड जलती है इस जोट की अखंडता तब रहेगी जब तक ये भगवान के मंदिर नहीं जाता है ये जोट की अखंडता नहीं रहेगी सनातन धर्म की अखंडता पूर्व में भी रही है को सनातन धर्म की अखंडता में धोती और सुचिक क्या के जिए जम के करना धोथी औरम हो मजबूत करने की ये दोप गूरत है जो सनातन धर्म की अखंडता को घोप्रभल करते हैं कि बलवान करते है अब भगवान की अविरल भक्ति को हमें जिस रूप में गरना है भगवान उसको पाने का तरीका हर्म जो जन्मलिया मनुष्य होस्के लिए अमरे वेदों में हमरे शास्त्रों में हमरे इन ग्रंतों में वर्णन किया अब जया है तो सी अबाबा ने विराम लोंकोधारा कुमर समर नर उतराहिं जंके बोलो जरौ उतरह ने पारा क कलिकाल में नाम की अधार शिला EP तुल्सथी राज्जी नैंहीं लिखा कि कल्यूग केल रामधार तोकर अंद चिह को मालूम व्यजी ऑईगा पकर देवि इंग Kar पढ़ेगी वो उसका भजन करेगा इसलिए तुलसिदा जी ने यह नहीं लिखा कि कलियुग केवल राम अधारा तुम किसी का भी नाम लो पर नाम लेते समय तुमारा विश्वास तुमारी डड़ता तुमारी शुद्धा तुमारा बल द्रश्टी चित यह सब एकागर चित ह कि अध्यागर चित हो जाएगि तो शुमारान की कता करती है thriving कथा करती है परमात्म को मिलने में देरी नहीं होगी मिलागी मिल भगवान को मिलने में देई कि शुमारान के प्रादम में देवराज भ्रहमन चलीत आता है एक ब्रहहमन देवराज और इस ब्रहहमन देवराज ने गरमें जनम देने के बाद भाद में कर्म कभी नहीं करना ना कभी बेद पढ़ना, ना कभी शास्त्र पढ़ना, ना कभी भगवान का भजन करना ना कभी किर्धन करना ना कभी मंत्र जाप करना ना कभी स्मर्ण करना बस एक काम करा इसने देवराज ने ब्राह्मन के घर में जनम लेने के बाद कभी सतकर्म नहीं करा कभी ब्राह्मन कर्म नहीं करा और ब्रहामन कर्मना करकर के वले काम करा कि चोरी जरूर करें इसने पर वो ब्रहामन का कर्म नहीं है ब्रहामन का कर्म है सास्त्र पढ़ना सास्त्र सुनाना वैश्य का कर्म है धने खग्रित करना चत्री का कर्म है रक्षा करना शुद्र का करम है ध्यान देने वाला गर जिंदगी की इन पहलों पर ध्यान दे दे तो जीवन की सार्थ तक्ता हो जाए ये जो शुमाहा पुराण की जो पोथी रखी हुई है इसके चार पाएं है इस चौकी के इस पाटे के इस चौरंग की जिस पर भगवान की ये पोथी रखी है ब्रहामन जिसके उपर श्रीमत भागवत रखते है रामचे तमानस रखते है शुमाहा पुराण रखते है पद्म पुराण, अगनी पुराण, नरवदा पुराण, ब्रमवर्ता पुराण जो भी पुराण ब्रहमन अगर किसी पाटे पर रखता है तो उसकी चोकी पर रखता है चोकी के चार पाए होते हैं जिसके उपर आप बोजन रखते हो पाटा चोकी जिसके उपर भगवान को विराजमान करते हो जब पूजन करते हो सक्तनान भुर्वान की तो चोकी की उपर रखते हो चार पाय होते हैं जिस पर पुरान रखी है जिस पर परमातमा रखा हुआ है जिस पर भगवान हम रखते हैं जिस पे हम भागवत रमयंद गीता शुमाः पुरान अगनी पुरान नर्वदा पुरान जिस पुरान को ब्रहमन पर चर सबता है यह चार बर्न परिप्र उसके Ensuite ये शुवह पुरामन का छे वह भागवत रखी हुई हिए श्यू पुरान की कथा करती है एक पाया भी अगर इसमें से तूड़ जाता है तो पुरान उस पर नहीं रखाती है क्योंकि पुराने रखेंगे तो वह गिर जाएगे उसी तरह हमारे सनातन धर्म के ये चार वर्ण चार पहलू चार सुप देने वाले हैं एक ब्रह्मन दूसरा छत्र तीसरा वाइश और जोथा शुद्र अगर ये चार वर्ण के चार पहे मजबूत है सनातन धर्म के तो ये सास्तर करता है कि फिर सनातन धर्म तभी नहीं गिर सकता वह अगर नहीं रहे इस वह अगर से तो उसको कोई गिरानि पर देवराज नाम का ब्रह्मन कि चोरी का धन लेकर शंकर भगवान के मंदिर में प्रवेश कर गया क्योंकि उसके श्रीर में ताप भुरा मारत सारे तीरत धां आपके चर्णों में ए भोले नाथ प्रणा आपके चर्णों में मारत जो सुकून नहीं पूरे संसार में जो सुकून नहीं पूरे संसार में वो सुकून मिलता है महादेव के दरवार में इस बड़ी प्रेम स्वाब्ताव ओढ़े चोरी करने वाला देवराज अगर दन्की चोरी जा रहा है और उसके शरीद में अगर कुछ बिकार लग रहा है उसके शरीद में तो देवराज अगर कहीं गया तो कितने सारी जगा थी देवराज को छुपने के लिए दूसरी जगा चले जाता पर नहीं अगर देवराज गया तो महादेव के चरणों में गया शू मंदिर में और आपको भी पहले कखा में कहा च्पिर कर रहा है जीवन में अगर कश्ट हो तकलीफ हो शरीर में परिवार में अगर कुछ भी समस्या है तो सारी समस्या का हल एक लोटा जल बस सारी समस्या का हल हो जाएगा ना कोई बाबा जोगी के चकर में पढ़ना है ना कहीं जाड़फू के चकर में पढ़ना है ना कहीं बभोता बभूती के चकर में पढ़ना है अपने को तो एक के चच्चर में पढ़ना है जो समसान में अखंड धुनी रमा कर बिठा हुआ है कौन है वो देव अधिदेव महाद परिवार वाले भी आग लगा कर चले जाएंगे जब मरोगे समसान में अकेला छोड़के आग लगा के चले जाएंगे रात को तुम से बात करने के परिवार वालों से करेंगे ना जब में मरूं तो मेरा हैंड सेट डिक चिता पे धर देना आवा रखेगा कोई जी के सारे कपड़े बाहर भटक रहें वेटा दादा जी चले जाएंगे जिस पे मरे गादी भी फेड़ी जिस कपड़े को पेन कर मरे वो कपड़ा भी फेड़ दिया तो पोता ने दादी से का दादी दादा की सोने की चेन पड़ी जाएंगे वो भी तो फिट दादी से पल्लू रखे तो एक बात आपसे पूछना चाहेंगे कुट्ता मरता है तो उसके उपर कफन नहीं डाला जाता कपड़ा नहीं डाला जाता पशू मरता है तो उसके मरी तो उनके उपर कोई कपड़ा नहीं ढाक जाता उनके उपर उनको धाकते नहीं है बस्तर नहीं डालते हैं पर मनुष्य मरता है मानव जब मरता है तो उसके तन को क्यों ढागा जागा उसके शरीर को क्यों ढागा जागा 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 बैमानी करता है कि मरने के बाद इसके तन पर कपड़ा इसलिए ढाका जाता है कि इसकी सारी पुराई जानवर जल्चर थल्चर यह जूट नहीं बोलते हैं इनका भी एक नियम है इनका भी उसूल है जानवर का भी एक नियम होता है जानवर भी एक संकल्प में बंदा होता है सेर से कोई के दे कि तु घास खा खाएगा जम के बोलो जड़ा नहीं खाएगा हाथी से कोई के दे बक्री से कोई के दे कि तुम मांस का भक्षण करो करेगी नहीं जानवर का भी एक पसूल होता है कि मांसाहारी मांस का ही भक्षण करता है पर जानवर का एक संकल्प और एक पसूल होता है कि वो अपने नियम से चलता है कि मैं मांसाहारी हूं तो मांस खाऊंगा मैं शाकाहारी हूं तो शाकाहारी की बस्तू ही खाऊंगा पर नुतु संसार में जनम लेने वाला यह मनुष्य कोई संकल्प और इसका कोई उसल नहीं होता यह तो जहां कभी इसमें घुश जाता है कभी इसमें घुश जाता भोजन करते करते कब यह मांसाहारी बन जा है कभ शाकाहारी दो इसका कोई उसल नहीं 3 समझ लेना कि जानवर भी तो दिना ये का वेस्ट निव को तोड़ चैनल कंजय को समझ ine है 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 हम सुल्टर है कि हमने प्रॉलत है कितना बड़ा संकल्प लेकर हमारा जनम हुआ था कितने बड़े संकल्प के अन्कूल हमारा जनम हुआ था कि हम बद्ध के थीलोग में आएंगे तो भजा नंकरेंगे इसमर नंतर अरंगे नाम जाप करेंगे ऐधी मेधियी के अ हम कहां है हम उसर शिव भत्ती से दूर है हम उसर अभीरल भत्ती से दूर है इक तेरे ही भरोसे ओभोले तेरे ही भरोसे हम भगवान की भक्ती की अवीरल भक्ती की एक आनंदता के साथ इस जीवन को सुख मैं जीए जानवर मरे तो उसके तन को नहीं ढखते पर मनुष्य मरे तो उसके तन को ढखा जाता है केवल तन नहीं ढखा जाता क्यों ढखते हैं उसका कारण है कि जूट चल कपट परपंच बैमानी सब इसके अंदर समाया हुआ है इसलिए इसको ढखना जुरूरी है शुमंदिर में नहां जा रहे हैं आप कहां बेट रहे हैं आप कहां पहुंच रहे हैं इसमें आप को इसमर्ण होना चाहिए मेरी माताओं, मेरे भाई जो लोग भी इस पावन कथा को सुन रहे हैं चाहे बुकट सुने चाहे यूटूब पर सुने चाहे इस पावन प्रागंड में सागर की इस पावन भूमी पर बेट कर तखा करस्कान करें उनसे निवेदाने कि आप कहां बेट रहे हैं किस जगहां पर बेट रहे हैं कई लोगों के मने में प्रिश्ण खड़ा हो जाता गुरुजी कथा सुनने से होगा क्या क्या होगा कथा सुनने से क्यों हम समय बरबाद करें अपने दुकान खोल कर बेटें नोपरी करें सर्विस करें हम कथा में जाकर क्यों बेटें तीन घंटा ना हम कपट करेंगे यह हम मौन रहका के घेल तो हो सकता है कि हमारी जीवन की के में थे टीन गन्टे बेठेर होगे तुम्हें प्रमात्म से तो रहोगे कर पिलें थिन घंडें तुम बेकार कर्मसे से बचव दो घ्न और यदि थोड़ा वह समय भी अगर आपका भगवान की बिदल भक्ति में लगा है और बहुत ध्यान से सुनना महराज इतने दूर से सागर से पटकूई तक तुम अगर आटों में बेट कर काड़ी में बेट कर मोटर साइकिल पर साइकिल पर स्कूर्टर पर इस्कूर्टी प अगर यहां तक आयों तो एक दिन नंदी पर वेट कर गरून पर बेट कर वह भी तो वहां तक जाए और जब कि श्म के मंदर में जब जाता है अग्वान शंकर के मंदर में जाकर जब बेटता है साथ में धन है थोड़ा सा चोरी का ग्वान चोरी के दन को लेकर को मंदर में पहुंचा तो मन चित तो कित था जो है या शजमा मंधिर में तो है के कथा मे कि देखो के श्रीर को लेकर कथा में चले जाना सरले पर मन को कथा में लगाना कठी नहीं एक बात आप लोगों से कहेंगे बहुत दूर दूर से अपना घर छोड़कर आटों में दस बीस रुपे लगाकर आप यहां पहुंचते हो तो कथा बड़े ध्यान से सुनना जिस साथ दिन की जब कथा सुन लो जिस कामना से सुन लो साथ मारा कि देवराज मंदिर तक पहुंच गया हूं पर शुमंद disci पहुंचने के बाद में देवराज की चित्व रती भगवान में नहीं है उसके सदि वैश attentं zakette होता है ते तुम किसी कर शितिकर इसे काम जरूर करना मेरे देव अधिदेव महादेव का दर्वा जम्मत छोड़ना उसको पकड़ करना मेरे शिव का द्वार शंकर की चोखट शंकर का द्वार पकड़ कर रहे हैं दिल से हिर्दय से चित्च से मन से हो यह जो भग्यान की वक्ति स्वर्ण करता है को अश्कामनूरत कूण होता है है ऑवधी देव महादेव के श्यू महपुराण के मूल मंत्र का इस्मर्ण ळेंगे और मंत्र भोलने के बाद अपने दूम कि यह यह दा देवदी इव महादेव से कहेंगे श्री श्रिवाय नमस्तुप्यम श्री श्रिवाय नमस्तुप्यम। श्री श्रिवाय नमस्तुप्यम। श्री श्रिवाय नमस्तुप्यम। श्री श्रिवाय नमस्तुप्यम। श्रिवाय नमस्तुप्यम। हम यह नहीं कर्た कि मनुष्य के शरीर में दुक नहीं आएगा कोई महराज आपसे कता हुआ कोई कथावाला यां मेरे पास आओ तो नहीं दुख नहीं आने दूंगा तो भागवांम बहले वगवानँ करता попробora कि यह संक्र भगवार पर जुछ परिवार पर भी दुछ आया अगर मत्यु मता जहां पर विराज माने धुमावती जहां पर मिठ रागिना ये शुप अरिवार के दुख का खाल us लोग में इंद इंद्र लोग में रहता है और पारफ़ति में केलाज पर 삶र प्रत्वी कि भूमी पर अगर हम रहते हैं तो कश्ट मनुष्य की देह में आएगा जरूर यह निश्चित है ज्यान करिए बदाम खाओगे तो भी मरोगे नी खाओगे तो भी मरोगे एसी और डंलप के कद्दे में रहोगे तो भी मरोगे और नी रोगे अरे बोलते तो जाओरे सागरवलो तो भी मरोगे कथा सुनोगे तो भी मरोगे और नी सुनोगे तो भी मरोगे गुलाब जामन खाओगे तो भी मरोगे और नी खाओगे तो भी मरोगे पर मरना निश्चित है निश्चित है डर कर मरो चाहे वीर बन कर मरो मरतिव तो निश्चित है पर इन दोनों में कौन सी मरतिव स्रेष्ट है डर कर मरना कि वीर बन कर मरना तो है निश्चित है शिवजी ने माता पारवती से कहा मरतिव लोक में जनम हुआ है तो यह बात याद रखना पारवती कि इस संसार सागर में मरतिव लोक में जनम लेने के बाद मनुष्य को भोगना पड़ता है दो कारणों से मनुष्य का श्री मिलता है एक अगवान का भजन करने के लिए दूसरा कर्म का भोग भोगने के लिए और सुनो पारवती मरतिव लोक भोगने के लिए पारवती जी ने पूछा वोलेनात जी लिए काशी में आप मुझे क्यों समझा रहे हैं क्या बात है शिव जी ने कहा हो सकता है जीवन है यह मनुष्य का कभी मौक मिल जाए और उस मोके में कर्म भोग में भोगना पड़ सकता है कभी सुख है कभी दुक है पारवती जी ने कहा आप जानते नहीं हूं कि में देव अधिदेव महादेव की धरम पत्मी संकर भगवान ने कहा यह मान यह पद यह प्रतिष्ठा जीते जी रहती है संसान में मुर्दा जब जल जाता है अच्छे अच्छे जिनकी खूब खूब जोरदार हस्ती थी उनकी एक लोटे में अस्ती थी कितनी अर्जम के तो फ़लो एक लोटे से ज्यादा थीवी नीरे चाट चाट के बटोरी है संसान में तीसरे के दिन जाते हैं रात समेटने तो बटोर के चाट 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 है फावरेस हैं दात मिले कि उंगली की हट्टी है को पढ़िया है फेपड़ा है कितना रोना आता होगा इतना वड़ा मनुस्य का सरीर रोईते से लोटे में पहला इतने से लोटे में और टेंशन मतलो तुम भी अपन सब भी लोटे में भराएंगे दो कारशन कम पार्वती जीवन में तो खाता है पार्वती जीवन में तक पार्वती जीवन स्ट हाँ एक जन्म होई कर Мोह इन आर्दाज के खरमें तेरा जन्म हो ओस मिराँ अ कि मिरिया अधाग निए ओर। उसलेव दुख और सुथ ये तुनों मिलेंगे जीवन में पारवति जी करती आशा होताइं हुआ और आया समय्य है कि धत्या वाली माता की कथा करतिक यह दुमावति की समय आया शंकरिजी अन्हीन हो गए पारवती से एकर अथमMM जी समाधी में बेड़ गए समय आया घर परिवार में दुख और सुर्तों चलते रहते हैं आज भगवान गणेजी ने आकर कह दिया मां बहुत भूख लगी है मां कुछ भोजन दे दीजिए मां अंदर गई तो रसोई घर में कोई भोजन नहीं था क्योंकि यह लिला शिव जी कर रहे हैं रसो पर्चतहरी कोई भोजन रहे हैं डोड़ी दर्बाद में कारती not मां मां बहुत भूख लगी है माने अंदर जाकर दिखा तो भोजन नहीं था अशोख संधरी दोڑकर ‫ रहे ही न भोजन नहीं मिला मत्पारवतिकी आख में असु बढ़ बच्छे आज विलक है मेरे बच्चे आज यह दो रहे हैं मेरे बच्चों को आज दुख है भूक लग रही है बहुत नहीं है बड़ा अमाता पारवती को दुख वह तुमाता पारवती किससे का है पती अपनी पतनी पर चड़ जाता है कभी कभी और चड़ कर बोलता है जब देखो जब तु मेरसी कहती है तो पती से पतनी कहती है तुम बता दो कि मैं तुमसे नहीं कहूँ तो फिर किस से कहूँ बोलो रीजी जी जी हो सही है कि गलते और अगर मैं अपने दिल की बार दूसरे से कहूँगी फिर तुमको काली वाली मेर्ची बोलो सही है कि गलते अगर पतनी पती से नहीं कहेगी तो किस से कहेगी संकर भगवान को माता पारवती में जगाना चाथ शिव जी नहीं हुधे जल चड़ाया शिव जी नहीं उठे बेलपत्र समर्पित करी शिव जी नहीं हुधे बार-बार प्रयास किया बाबा देव अधिद्यों महादेव नहीं क्रोध आ गया मा अन घर में नहीं भोजन नहीं घर में माने सोचा मेरे बच्चों को मैं अगर इस तनों में दूद आता तो मैं अपने बच्चों को पिला देती पर इस तनों में दूद भी नहीं क्या करूं मां शंकर भगवान को उठाई माता पारवती और शिवजी को उठातर माता पारवती शंकर भगवान को निगल लगए कि आद्विशक्ति है कि आद्विशक्ति है शिव को निगल गए शंकर भगवान को निगली और निगलते से माता पारवती के स्तनों में से दूद बहने लगा गणेजी कार्थी के शुक सुंदरी पीकर पेट भर लिए मां अब हमारा पेट भरा गया भगवान विश्वु ने इंदर से कहां इंदर शिव जी नजर नहीं आ रहा है जरा पता करो बाबा देव दिदेव महादेव कहां है शंकर भगवान का जब पता लगाने के लिए इंदर देव गए शंकर जी मिलते नहीं ब्रह्मा जी धूंडे भगवान विश्वु धूंडे तेती सकाउटी देवता भगवान शंकर को प्रयास करते रहे और भगवान देवादी देव महादेव नहीं मिलते आखनी में देवरिशी नारष से पूछा की भोले नाथ कहां गए तब कहा माता पारवती अपने बच्चों का पेड़ भनने के लिए निगल गई सुनते सही भगवान विष्णु ने माता पारवती से कह माता पारवती ने अपने मुख से नासी का से दुम्वे के रूप में भगवान शंकर को प्रगट करा तो माता पारवती का नाम धुमाबती तो शिवजी का एक नाम धुरुम बान पड़ गया माता जी का नाम क्या पड़ गया जमके बोलो जड़ा दूमा वती माता पड़ गया शंकर भगवान सामने आ गयो रहाते से पारवती ने जब उनके चरणों को प्रणाम करा शिवजी ने कहा पारवती सुन थोड़ी देर के मांग में संदूर नहीं होगा तेरे मांथे पर बिंदी नहीं होगी तेरी पाउं में बिच्छोडी नहीं होगी तेरे गले में उस समय पर मंगल सुत्र नहीं होगा तु धूमावती बन गई थी अपने पती को निगल गई थी इस लिए इस सुरूप में तेरी ना आउं में बिच्छ़ूडी न मात कलें ओर मकल सूत्र होगा मातापनावती solveust TH in मूर्ति कर से तर्शन इसलिए आज भी सोब्हाग्ग्वति मातन हैं धुमावती माता का दर्शनमय करती हैं पार्दा परदा लगा होता है। उरुश बंदिर के अंतर जाते हैं, माता को भोग लगाते हैं, प्रेणाम करते हैं, बापिस परदा बन करकर बाहर निकल जाते हैं। सबसे ज्यादा दूमावती माता की अराधन अगर कोई करते हैं कारी सब्सक्राइब राइनेता आधिक प्रशासनिक अधिक लोग जो जाते हैं वहां कुछ पाने के लिए जाते हैं करते हैं में अगर सबस्क्राइब उसक्ते हैं यह है कि सुष्ऑ चुछो करना कि पाकूर अगर सब्सक्राइब मात केघर बसे कर नदो लोगन हो तो और युक्षी तो ہ तो आए गाफ तो तो आएगा, सुक भी आएगा पर घबराना नहीं है एक काम करना कि जीवन में अगर रोग आए, बिमारी आए, तकलीफ आए कष्ट आए, सारे शो प्रकी तकलीफ में अगर जीवन में आ रही है, तो एक काम करना संकर के मंदिर में जाना मत छोड़ना श्री शिवाय नमस्तु भ्यम इस मूल मन्तु का जाब करते हुए जीवन को निकालना हो सकता है तिरे दुख कड़कर जैसे भाइया जी बोले कि बिमारी इतनी बड़ी थी डाक्टर ने भी कह दिया था कि कैंसर होगा निशित है कि कैंसर होगा जांच भी पहुच गई पर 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 बार एक के रही दियाम इने खाया पिया है के रहा शुक्रिया है थे एक रहा शुक्रिया है इस प्रश्व की अराधना भगवान शंकर की भक्ती और शुब कि अविरल भक्ति जो रहानना करता है तो जीवाना दुख कटते चले दुख मितना यह दुख को समात करने का तरीका आपको आना चाहिए केवल शिव का अस्मरण जनमलिया तमाता के गर्म में केवल एक पिंड के रुप में थे और मरने के बाद भी परिवार वाले अगर कुछ छोड़ते हैं तो केवल पिंड ही छोड़ते हैं पिंड देखकर पिंड छुड़ा लेंगे अरे बोलो तो जमके अपने घर के लोग इत्ता वड़ा पिंड बनाएंगे देगे और सो साल का पिंड छुड़ा जाब कतम हो गया तुमारा और हमारा अब सब समात हमने नुक्ती सेंव पूरी रायता पंडितों को खिला दिया है और तेरा बामन जिमा के हमने पिंड कि छुड़ाने इसे लिए बार बार करते हैं मत बुरे करम कर बंदे बरना पच्चताएगा तेरे करम का फल भी तू ही पाएगा जेसा किया तुने तेरे आगे आएगा मत कहेंगे दुकान पर सर्वीस पर नोकरी पर जूट तुम बोले ओ कपट तुमने करा है बैमानी तुमने करिए प्रपंच तुमने करा है इसलिए ना पतनी भोगेगी ना पुत्र भोगेगा भोगना तो तुझे अकेले पड़ेगा इसलिए याद रखना तेरा क्या हो गड़े कालिया इसमर्ण रहे आप आप उपर बंदी मना रोका जाएगा रोएगा अगर नरत मुझे दे रहा हो तो मेरे पतनी और पच्चो को भी दो मिरे पभीवार भी नंग भए जो तो परमातम कहेगा यम के दूद कहेंगे जुड तूनैं भूला मैं मानिं तूने करी के-च छल तूने करा कपटूने करा जो खाएगा पेट उसी का भरायगा इस निर जो वोलेगा डम नरत क्तो जी जी पूरा जमान तो मारी सुनता हो पूरे हमारी सुनते हो पूरे साईटि के लोक तुमारी सुनते हो और तुमारी पतनी और तुमारा कुछ से करने पहली waż महापुराण में जाना दो क्यूंकि सब सुने और पतनी और फुत्र ही तुमारे कहने पर नहीं चले तो वो मनुश्य का ज़िवनिकार है रामद्रामदों शीव मंगाओ भगवान का भजन और दो और सब नुently jumie मुहले बादा हो इस दो समाज के लोगों सेट के सुन लिया है को लोगा Sat办 सु तो जीमन का सब देका है कि मेरे देवदिद्यों महादेव मेरे शंकर मेरे ओगडी मेरे तरकाल दर्शी मेरे तेलाशी अभी नाशी कि उपर एक लोटा जल चड़ाने का फल क्या है उसका महत्वत पारवती खंड के अंतरगत्षु महापुरण में कहा गया कि माता पारवती जी ने शिवजी से पूछा कि इस एक लोटा जल चड़ाने का फल क्या है पारवती जी ने जब पूछा तो शिवजी ने कहा देवराज ब्रामन की कथा लोटा जल चड़ाने का फल बताती है कि देवराज ब्रामन चोर था पर उसने जीवन में अच्छा का ने करता है जब देवराज चोड था गलत काम करता था वैमानी करता था प्रपंच करता था चल करता था पेकार काम करता था तो दεις द्राव शु ओन्दिर कीसे पहुंच गयंग। व्यकती अच्छा काम करता है तब ही तो शुम हाब पुर्ण में पहुचता है जो वेकार काम कर तो शु देवराज ब्रहमन की जो मुमा थी उसका नियम था एक लोटा जल प्रती दिन जो भी शंकर का मंदिर घर के पास था वहाँ जाकर चड़ाती थी उस जल का परता पी रहा कि मरने से पहले चोर बेटा भी शंकर के मंदिर पहुच गया और प्रांच उचने के बाद शिव के धाम समस्य लें चाल यह लोटा आ है सारी समश्या का हल है कि कि जल फीजाऊ लोटा कि कन धाकर जो घर से जाओ अगर का लोटा जल चटाता है तो इसकी हुपर पर शिव एक बहुत सरल भासा में इस कथा को और अच्छे से ले लो किसी की साधी में तुम जाओ और तुम जाओ रोटी खाओ चाएं मत खाओ पाणी पियो चाएं मत पियो पर जिसने बुलाया है तुम उससे मिलकर आओगे कि नहीं आओगे अरे बोलो जंके मिलोगे ना कि भई हम भले खाना निखाएं टाइम नहीं अमर्पस समय नहीं है अब साधी में आये तो हो पर एक काम तो करोगे क्या कि जिसने बुलाया है जिसके घर साधी उससे आमना सामना तो करके आओगे मिलके तो आओगे उसको मूंडा दिखा के तौन है क्यों मुझ दिखा करा होगी कि उसको लग जाए हम आये थे तरह तुम पंचाक्षर मंतर बोलो मत बोलो तुम नमसपाएं बोलो मत बोलो तुम कथा सुनो मत सुनो पर एक काम तरना जैसे साधी में काना आओ चाए मत खाव पी ओ जिसने बुलाया है उससे मिलकर जरूर आ करते हो उसी तरह प्रति दिन नियम बना लो कि मुझे संकत जी के मंदिर में अपना मूँ दिखाने के लिए जाना है जिससे उसके पास जाओं तो पहचान जाए कि यह रोज आता था मेरा है अपना है उसको पहचान जाए उसकी पहचान करना एक चाय देने वाला भी रोज आफिस में आता है तो आफिस की लोग चाय वाले तो पचान जाते हैं क्यों रहे कालू आगया हां सब्सक्राइब कालू आया और एक दिन नहीं आए तो लोग दूसरा वेक्ति आगिया चाय गाड़ दिया रुदूसरा तुम्हें तुम्हें से क्यों पूचा यह पनुखैने तो अधी रहा है तो सोमें दूख्राइब के आफिस में ही रखिया है और तो आया नहीं तो चिंता रहे है जब एक दो जाता है चाय देने के लिए लग बिचाना क्या हो गए उसको रोज मंदर जाते रहूँगे शिव के द्वार जाते रहोगे और अगर एक गी तुम्हारा दिल दुख गया तुम शिव के द्वार नहीं गये तो उसको चिंद्धा हो जाएगी आज कमला भई आई क्यों यह कारण के आया है क्या कारण हुआ जो पहुचा नहीं है कारण क्या है आप आये नहीं और सुभा हो गई मेरी पूजात की ठाली धरी की धरी की क्या कारण हो सकता क्या हुआ मेरे भोले तेरा सहारा है मेरे भोले तेरा सहारा है मेरी नईया का तो किनारा है क्यों यह कारण क्यों जीवन में मनुष्य का शरीर है मानव की देह है दुख आएगा सुख आएगा पर दुख आए तो गवराना नहीं इदर उदर भटकना मती माथा इदर उदर भडिकना नहीं किन çcm झासे हैं कभी यहां सुख आईां चले घए अपने को तुम फिर निवेदन करें आपसे बढ़ो सन को कित्ती बी चाय खिला लो भर वसंपम के कित्ती आवी अचारा किला दो परोसन के कित्ते वी पापड़ किला दो पर परोसन कभी अपनी जायजात का लिस्सा तो मैं नी नी और सागर की अगर पडोसन हो और देती हो तो हमें भी बता है इसमें को इसी तुमारी अडोसन पडोसन जो जाइज़त का हिस्ता देगी तुमको तुम कितना भी अच्छे से चाई पिला लो चाई सिर्फ पल्लू लगा लो तो जाइज़त का इस्ता ने और सास वाले तुम चाई पिला मात पिला दोख लगा मात लगा पूछो नी पूछो फिर भी जब मरेगी ना कि जित्ती रकम है ना जित्ती बववे ना चार पांचे दो थी साब उन्हें को मिलना कोई दूसरे को नी विलेगे कि सास दूसरे को देगी नए सास मरे Sectee to उसका अंपहूं कोई प्राप्त होगा तुमने चाई पिलाई कि की न पिलाई अच्य से बोले कि न प्रणाम कि न करऊ नमन करऊ कि नि करऊ पर जाय जाता हिस्जास किसी को न देगी अपने बाव कोई देगे काई कई सास ऐसी मिलती में है जो हमें सकती है कि गुरुजी मेरी बढ़ी वहीं कारे बहुत अब सब्सक्राइब गुरुजी बहुत देती है तो हमने भी कह दिया एक काम कर जित्ता भी तेरे पासे नहीं हरी द्वार में दिया तो तुरांत पल्लू कि दूसरे को मिल गए पड़ो संग को कितनी भी चाय पिला लो प्रणाम कर लो नमन कर लो वो जाय चाच का हिस्सा नहीं देती पर सास को पूछो ना पूछो पर हिस्सा सास ही देती है उसी तरह ब्रमा ब्रम लोक में रहते हैं भगवान विश्नु बेकुंदर लोक में रहत क्यों अट रहता है तो मेरा देव अबमा फूर्णाय सब्सक्राइब मेरे लिए मरने के बात व्यक्ति जब मरता है तो उसको कहीं वी होटल में ले जाकर अंकीन संसकार्न करा जाते हैं का ले तो अच्छे तो बोलो संशान घर तुमारी पसंद का होगा घर में लगने वाला पत्थर तुमारी पसंद का होगा घर में लगने वाला किचन तुमारी पसंद का होगा पर मरने पर संशान संकर की पसंद का होगा कि कौन से मसान में ज़र ज़र येश्यू पसंद करें कौन सी जगह लेके जाना है इसे म्रत्यू उस जगह पर ले जाती है जहां पर आपको मरना है घर तुमारी पसंद का समसान संकर की पसंद का हो और किता ही प्रयास कर लो ले जाने वाले तो तुमको तोप के चाहिकित तई प्रपंच करें की की तो काली काम नहीं आ रहे तुरांत के देज़ें घर के लोग लेई जा लेई जा वानना है और जो अर्थी के बांधने वाले एक्सपर्ड होते हैं वो इतन्फ जोरगार अर्थी बांनते हैं दो उदर बेठते हैं मोर्दे को पड़ा का खीच और खीच उदर से अच़्े सबों वहों सबको माल shaped अगवान को तो अपने कुरसी भरना यह भग गया तो अपने में से किसी को निप्टा दिया तो तो इसी को अच्छे से बाद के लिए चलो चिला पे चिलाते जाते हैं राम अच्छे सिलना जम या opposite है जो जीवन का एक कर और ज़िए सब्सक्राइब कुछ नहीं अंत में कोई पारेंगे चिता पे सुलाएंगे आग लगाएंगे और साब इदर उदर बेट के मल मुला के खाटे घर आए ना आए परिवार वाले भी बाजू में से पूरी और सब्जी आ जाए फिर इतने में कोई आजाए था तो फिर रोवा पड़ी पड़िशा जैसे कोई गया था फिर आए जमाना है मालवा के संत श्री नागर जी महराज करते हैं तेरा तेरा दिन याद करे क्यो रे नर सुमीरन क्यों निकरे क्यों निकरे क्यों रेए वर तेरा दियाद करेंगे और चवदे दिन फोटो जो टेविल पे था दिवाल पे ठांग देंगे फिर यके फूल की माला फिर सोला सराद में नीचे उतारेंगे फोटों को कंडा जला के दुनी देंगे और पूरी और खीर फोटों पे चिपका देंगे तुम फोटों पे साल भर पूरी चिपकी रहेगी अगले सोला सराद में फिर पोचके गिरागी एक साल तक पूरी और खीर तुम इसमाइल देते रहोगे और पूरी चिप इससे भारी और जिन्द की क्या है मनुश्य कहता है इसलिए निवेदाने फिर कह रहा है सागर वालो मुका मिला है शुमहापुरान कथास्वन करने का इसी में बस मुक्य को देखतर चोका लगाना है और परमात्मा क्योड जाना आरे हारा और शुकी करता है शंकर की में रमना है शिम्मान की तो प मैं है भकवान की अपि जरौ्झारrit भाक्ति को अपने भीतर धारन पहरन स Deck कर रही हे भक्ति की अभीरलता धारण करकर और भुए tutto सव्मारंगार करकर शिए मंधिर मैं मैं शिव श्री श्रिवाय नमस्तुर्य हुं श्रीशिवाय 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 नमस्तुर्य हुं श्री एक लोटा जल शिव को समर्पित करती थी उसका फ़ल में आख गोध्यांगी जे कथा पर कि दुख आये तकलीफ आये कश्ट आये वह अपनी जगांगा पर उस दुख और तकलीफ के साथ में शिव का इस्मर्ण हो जाए अकाल मृत्यू वो मरे जो काम करे चंडाल का काल उसका क्या भिगाड़े जो भग्त हो महां जो शिव का उपासा से कि सब जाते हो शंकर जी के मंदिर एक लोटा जल समर्पित करने जाते हो ना अब जरा विचार करिएगा पहला जब तुम शूमंदिर नहीं जाते थे एक लोटा जल संकर को नहीं चड़ाते थे सब जगा जाते थे पर देव अधिद्यू महादेव के द्वान नहीं पौशते थे एक कुछ समय का अंदाजा लगाई है और एक शूमंदिर जब से जाना चलू करा तब से अंदाजा चलं कि थो दो रही होगे तो दजा खिशत्यू हमारे पास स्तर कीम ऑन कीम और करो क्योंकि मर्तिव लोग का एकी देव है वो देव अधी देव महादेव है भूल से इस मुख से अगर शिव का नाम निकल जाता है तो भी शंतर करुणा कर जाता है एसा बोला मेरा महादेव है इतना बोला गये देवराज, ओम शिव महादन की कथा चाहिए इस कथा के मात्मैम से वहाँ पहुचना है कि शिव महादन कर दे कि पहला ओम का नार कभ प्रगठ़वाद जाता, कहां प्रगठ़वाद? इस कथा के मात्यम से मुक्त महा पहुचना इस साथ इन इस ओम नाद में तीन अक्षर छोपे होंगे हों आ उ और मा चाहे आप मानलो गर्मा विश्णू और महेश सारे बेद सारे शात्त सारी पुरानी इस ओम के अंतर गतर और केवल सनातन धर्म ही नहीं इस तनातन धर्म से भी हट कर जितने धर्म है जितने भी धर्म है सारे धर्म में ओम शब्द का नाद है मारा एक बात का समर्ण रहीएगा आपके भी तरह जब कभी एसा लगे जीवन में कि मैं बहुत दुखी हूँ और कश्ट माई जीवन चल जाए और कोई समस्या का हली नहीं मिलगा बहुत दिन हो गए जूज रही हूं में इन समस्याहूं से तो बेल पत्री की जड के अंतरगत जो बेल पत्री का बड़ा व्रक्ष हो उसकी जड हो उस जड पर है लाल चंदन गिसकर या लाल चंदन से कटोरी में गिसकर लेकर जाए शिवजी पर लाल चंदन से उजन करने के बाद में उसी चंदन को ले पर आकर बेल पत्री की जड़ के अंतरगत ओम अक्छर को लिखकर एक बेल पत्र अपनी कामना करकर उस जड़ पर बेल पत्री के समर्पित करने पहले कथा में कहा है कि बेल पत्री कोई साधरन सा ब्रक्ष नहीं है इसको केबल साधरन मत माने यह कोई साधरन सा ब्रक्ष नहीं है बेलपत्री की जड़ में ओम स्ब्ध लिख कर अक्षर लिख cooking उस करकर इसमर्ण करकर आता है ज्यादा से ज्यादा कहेंगे तो चार दिन पांच दिन में या छे दिन में मेरा देव अधिदेव महादेव जो समस्य और टेंशन जिंदगी में चल रहा होता है उससे थोड़ा बहुत तो निजाद मेरा देव अधिदेव महादेव उसी समय करना प्रादम कंपीट शिव्ट पाइब पर चन्न लगा होना चाहिए श्विलिंग पर पहले श्विलिंग पर चन्न लगाना उसके बाद लेकर जाए कौन से दिन जम के बोलो जरा परदोश को समय परदोश काला लग रहा है कि जूज रहे हैं हमारे जीवन में बहुत बहुत टेंशन हैं बहुत समस्य है तब ओम अक्षर का नाद मूल होना चाहिए आप मैंसे कितने लोग शुमंदिर जाते हैं सभी लोग जाते हैं तो शंकर जी के मंदिर जाते हैं तो आप जब आपिस लोट कराते हैं तो नंदी के कान में जब हम नंदी से कुछ करते हैं आप लोग जब आपिस लोट कराते होंगे तो नंदी से क कुछ के कराते हैं आपने देखा होगा कई लोग नंदी के कान में कुछ करते हैं फिर नंदी का जो सींग होता है उस सींग के बीच में से शिविलिंग का दर्शन करते हैं कि तो नंदी को जब कोई बात कही जाती है नंदी से जब किस्ट पहा जाता है कि हमारी बात शिभ जी तक कोचाना तो उससे सब से पहला अがर माध करा जाता है नंदी के कानों में तो उम काना वान कर दो he ऑप सीदे जातर अगर कहींगे नंदी को कि हमारी ये बात है यह बान्त कोचा देना तो नंदी उस बात को कहे चाने काई पर जब आप नंदी के कान में एक प्त्र आपने बढ़ा झाला और पत्र को तुमने लिफाते के अंदर रखने के बाद में तुमने एड्रेस भी लिग दिया समझ लेना बहुत अच्छे से एड्रेस लिखने के बाद में तुमने अपना मुबाईल नंबर भी लिए कि सब कुछ कम्प्लीट करते हैं हम इस लिफापे को तुमको भुपाल बेजना सागर से और तुमने लिजाकर इस लिफापे को गागघार के डब्वे में लिफापा जायेगा जमके बूरी है एड्रेस पुरा लिखा है पीछे तुम्हारा नाम भी लिखा है मुबाइल नंबर भी लिखा है सब कुछ लिख दिया पल लिफापा जाएगा नहीं क्यों नहीं जाएगा क्योंकि उस पे टिकी चिपका नहीं है पंद्रा पेसे का दस पेसे का पचीस पेसे का या एक रुपे का या दो रुपे का उस पे अगर कोई टिकी चिपका होता फिर आप उसको डालते हैं तो जाता की नहीं जाता है चले जाता है यह ओम सनातन धर्मके अंतरगत जितने भी मंतर होते हैं जितने बरह्ममन मंतर का उचान करते हैं उसमें वुटका Hotak कियों करते हैं क्योंकि यह हमारे शलोकों को हमारे शब्दूं को हमारे दिल की बात को टिकिट का काम करकर परमार्मा तब पहुचा देता है यह उम अक्षर उम्षब ओम ना को कभी कभी बेल पत्र देखनां जब बेल पत्र समर्कत करते हैं तो ऊपर वाली जो पत्ती होती है उसके ओम लिख नो किसी को लिखते ओओ देखा होगा चंडन से ती से सबसे मूल जीनित यों में युथ वाली इत्वाने जा है इदरवाली में लिख दिया शिवा कभी आपने देखा कि इधर वाली पत्ती में ओम लिखा हो इधर में नमाह लिख दिया हो इधर में शिवाय लिख दिया हो नहीं लिखने वाला लिखेगा तो कि जो बिद्वान होता है चतूर होता है जिसमें बिद्वत्ता होती है वो सबसे उपर वाली पत्ती में ही ओम इसलिए हो सबसे पहली पत्ती में ओम ही मिलता है ना देवराज के प्राणा छूट कर देवराज के प्राणों को छोड़ा एक लोटे जल की महत्वता जानकर माता उनकी देवराज की मान जो जल चड़ाती ती उसका फल ये मिला की देवराज के प्राण जहां छूटे वहाँ कोई दूसरा ब्रक्ष नहीं था बेल पत्री के ब्रक्ष के नीचे प्राण छूटे था शनातन हिंदू धर्म के अंतरगर आज भी किसी का अंतिम संस्कार करने के लिए ले जाते हैं अर्थी को लेकर जाते हैं तो एक जगा पर अर्थी को रोका जाता है उतारा जाता है इदार उतारते की न्य उतारते वह हम को माlles निअ पर सास्तर कि एक दार मेरा पूल सब दो देते हैं अर्थी को नीचे कि लोगों से कुछ कि ये संसान जाते समय और तौन पीच में क्यों रोका गया अरती रोकने का था क्यों कहा है यह जरूर बताएगा कि श्यु महापूराण के अनुसार देवराज के प्राण, बेलपत्री के ब्रक्ष के नीचे छूटे थे, इसलिए सास्त रीती करती है, जिस मुर्दे को लेकर जाते हैं, कोई बेलपत्री का पेड जो गाउं में होता था, उसके नीचे अर्थी को थोड़ी दिर रख देते हैं, तो उस जीव आत्मा को केलास धाम पहुचा द अब आज के जमाने में तो बेलपत्री का ब्रक्ष, एक निवेदन सबसे करेंगे, मुका मिले जीवन में, अगर मुका मिले ब्रक्ष लगाने का, तो जिस मार्ग से अर्थी निकल कर जा रही हो, समसान जा रहे हो, और बीच रस्ते में दोनों तरफ, अगर मुका मिल जाए तो पहीं एक, अगर बेलपत्री का ब्रक्ष लग जाया, और उस बेलपत्री की च्छाया, उस मुर्दे पर और अर्थी ले जाने वाले पर पढ़ जाया, तो वो स्वयम ही शिव के धाम पहुचा की तुम मुकानी तुम नृहां यहां देवत्रों का जहां तीव द्रॉटाओं के अश्य के मंदिर बन रहा हो, चंकर बंदर का विस्तार हो रहा हो, कहीं भगवान देवता, विराञब मान वह तो मेरा ते निविवेदान है कि आपके बगीचे में बेलपत्री के जितने मिं वह प्रश्यों होंगे वो जीव का कल्यान करने वाले है कि सुक्ष दूख करने है अब के सरवानी जी अमको कल जब लेकर आ रहे था यह वह अम जब यह आ रहे थे तो एक भाई कथा लेने के लिए आये हुए थे नीम अचके तो के सरवानी जी वहां पर बेटे हुए थे तो आमने उनसे पूछा कि वही आपने कथा ली है और कथा तो अभी मिली नहीं आपको 2022 में 23 में भी नहीं मिली आपने 24 में ली है तो 24 में कथा ली इसको लेने का कारण क्या था तो उन्होंने कहा बस एक ही कारण से कथा ली शरीर में रोग हो गया था उस रोग को सई करने में लाखों रूपे लग रहे थे पर मेरी माता जी ने कहा कि शिवजी पे चड़ा हुआ जल का प्रयोग करना प्रारम कर दे और मै कि शदी ठीक हो गया ना है कि हमने उनसे एक ही बात की शरीर तुम्हारा ठीक हुआ है पर यह काम जरूर करना जीवन में एक बेलपत्री का ब्रक्ष जरूर लगा कि प्रयास करो हम शिवकी अनागना करें प्रण चूटे तो बेलपत्री के नीचे चूटे और बेलपत्री के रख चूट जाते हैं भगवान शंकर के गण देवराज को लेने के लिए आते हैं सामने खड़े यंदूत भी संवोग में खड़े हुए थे यंदूतूने देखा शिवकी गण य नहीं शंकर के गन बोले हमारे सामने टमारत पुन्य करा है कि शंकर बगान के गन बोले इसने कोई पुन्य करा केवल एक उन्य करा कि प्राण झोड़े तो बेल पत्री के ब्रक्ष के नीचे को पällen प्राण बेलपत्री के व्रक्ष रखेंगे भजन, कीर्तन, इस्मरण, मंत्र जाप, नाम जाब बेरी माताएं श्री शिवाय नमस्त अभ्यम का जाब करती हैं कई माताएं निश्षित है कि रोटी मनाते में मेरा बेटे सवाइब और शंतरा मेंate चड़ाती होँ बले मेंस भर में काम करना मैंने सुना तुर मंत्र में करो काम करते रहो मंतर जपते रहो घट की लिया से मंतर जपा जाता है तो वो घटगट का वासी स्विकार कर दो हम यह नहीं कहते हैं कि घंटों तक मंदिर के अंदर बेठना हमारा तो इतना सा कहना है एक छण के लिए जाना पर देवादियों महादेव के मंदिर में एक लोटा जल समर्पित करकर श्री शिवाय नमस्त भ्यम बोलकर उसके इसमर्ण महाराद देवराज के प्राण गए आगे बढ़नन आया चंचुला देवी ने बिंदू के लिए श्रु महापुराण की कथा खुश्र बन करा भगवान देव अधिदयों महादेव इसर जी गोराजी बनकर गणा और गोर बनकर श्यू महापुराण की कथा की यज्मान बनकर श्यू मुर्णा को सुनने के लिए तुमुरुका जी के पाज जाते हैं और तुमुरुका जी उनको ओम अक्षर के महत्व का व्याप्ष्चान बढ़नन करते हैं साथ कल की कथा में पहुचेंगे ओम अक्षर के जन्मकी करते हैं आनंद के साथ प्रेम के साथ जिनके शरीर में जमड़ी सफेथ पढ़ जाती है या शरीर पर कहीं दाग हो जाते हैं उसको ओम अक्छर का नाद करते हुए क्या चीज संसर भगवान को चड़ाई जाए कि चर्म रोग या शरीर में जो खाज हो जाती है पपड़ी निकलने लग शिव का ओम अक्षर का नात करकर शिव को क्या चड़ाया जाए और किस जगा चड़ाया जाए जिससे शरीर का ये लोग मिट जाए उसका इसमर्ण कलकी कर्था में देंगे हार हार महा देव